नाश्ते में हमारे घर में ना ਪੁੱਠੀ ਆਦਤ ਪਈ ਹੋਈ ਆ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਂਡੇ ਖਾਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ।
ऐसे ऐसे।
ये मैं देख रही थी कि एग जो है ना, काकरोच के एग चिपके हुए थे, इन्होंने ਆਪਦਾ ਵੱਖਰਾ ਹੀ ਘੋਂਸਲਾ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ। फिर हमने भी खूब इनकी ना खबर ली। तो किचन तो हमारा साफ़ हो चुका है, deep cleaning हो चुकी है। अवन दिखा रही हूँ, चूल्हा दिखा रही हूँ, वॉल दिखा रही हूँ। ये देखो, ये ना उठाते ना तो बेड के नीचे से ना अच्छे से फर्श जो है वो वॉश नहीं था होना।
मेरे प्यारे भैया।
पहले फनाइल डाली, फनाइल मुझसे बहुत ही डल गई। तो ये सरफ हमारा नास पिटा मुक्का हुआ था, जितना था मैंने सारा ही लाद दिया। ये जो पानी है ना, सोनिया को कहा था कि ये पानी ना पूरे रूम में ना अच्छे से फैला दे। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो शुरू करते हैं एक और इंटरेस्टिंग सा व्लॉग। कल का व्लॉग जहाँ से ख़त्म किया था उससे नेक्स्ट मॉर्निंग से ही स्टार्ट कर रही हूँ। जैसा कि आपको पता है कि deep cleaning के व्लॉग्स ही शेयर कर रही हूँ, तो नेक्स्ट मॉर्निंग की रूटीन से स्टार्ट कर रही हूँ। यहाँ पे हम लोग बना रहे हैं चकोर पराठे। अज़का भाभी हमें खिला रही हैं चकोर पराठे, क्योंकि आज दिल कर रहा था कुछ मज़े का, क्योंकि आज लास्ट डे था हमारा अज़का भाभी की तरफ। उसके बाद हमने deep cleaning करनी थी और वापस अपने घर आ जाना था। ये पराठा ना भाभी जियान को बना कर देती होती थी, क्रिस्पी सा होता है ना तो बच्चे बड़े शौक से खा लेते हैं। तो तब से मुझे इतना पसंद है ना, तो मैं भी अक्सर ना बनवाती होती हूँ। जब भी उसका भाभी की तरफ हूँ ना तो अक्सर मैं कहती होती हूँ कि चकोर पराठा खाना है। दिल तो बच्चा है जी, दिल तो जवान ही रहता है, बूढ़ा नहीं होता कभी भी। भाभी तवे पे पराठे डालती जा रही थी, मैं आगे से मैंने कहा ਅੱਗੋਂ ਦੇਖਭਾਲ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗੀ, तो मैं सेकती जा रही थी। और एक साइड पे मैं ऑमलेट वगैरह भी बना रही थी, क्योंकि नाश्ते में हमारे घर में ना ਪੁੱਠੀ ਆਦਤ ਪਈ ਹੋਈ ਆ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਂਡੇ ਖਾਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। एक तरह देखा जाए ना, एग्स जो होते हैं वो हेल्दी भी होते हैं, मतलब इसमें काफ़ी ज़्यादा प्रोटीन्स होते हैं जो हमें मिलते हैं, और प्रोटीन्स इंसान को लेने चाहिए चिकन से या अंडे से। एक चुंडी नमक और एक चुंडी काली मिर्च ही इसके ऊपर फूकी है और ये बन जाएगा। और चाय के बगैर ना हमारे घर वालों की ना बुरकी ਅੱਗੇ नहीं ਲੰਘती, जब तक चाय ना ना साथ सर्व करें तो कहते हैं कि कुछ अधूरा अधूरा सा फील हो रहा है।
अस्सलाम वालेकुम, स्कूल से आ गए मेरे अभी तो सलाम तो लें, सलाम ले, सलाम ले, सलाम ले, सलाम ले, सलाम ले।
सलाम तो ले जा
कैसा है ये भी बताएं ना, कैसा दिन गुजरा?
फाइट की है वो
उधर उधर देख के दिखाए।
इधर देख के बताएं,
टीचर अंकल, टीचर अंकल से
उधर देख के
टीचर अंकल से।
मैंने फाइटिंग की ऐसे ऐसे।
कैसे?
आज deep cleaning पार्ट टू आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। कल हमने जस्ट वैसे ही सफाई की थी, मोटी मोटी ਜਿਹਨੂੰ ਕਹੀਦਾ ਨਾ, मोटी मोटी सफाई की थी। आज हम deep cleaning करेंगे, फ़र्श वगैरह वॉश करेंगे और सेटिंग वगैरह जितनी हो सकेगी वो करेंगे, क्योंकि एक ही दिन में फ़र्श धोने और इसके अलावा चीज़ें अनपैक करना ये बहुत मुश्किल हो जाएगा, हम लोग थक जाएंगे। तो हमने सोचा कि आराम आराम से करते हैं। तो आज फ़र्श वगैरह धो के सेटिंग कर जाएंगे और कल जो है अनपैकिंग करेंगे, क्योंकि ਇੰਨਾ ਟੁੱਟ ਪੈਣਾ ਕਾਕਰੋਚਾਂ ਨੇ ਨਾ ਸਾਡੇ ਦੋ ਹਫ਼ਤੇ ਜ਼ਾਇਆ ਕੀਤੇ, ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੇ। एक हफ़्ता तो हमें ऐसे है कि पैकिंग में लगा, मतलब चीज़ें वगैरह पैक करते। उसके बाद हम अज़का भाभी की तरफ तीन दिन हमने स्टे किया, क्योंकि स्प्रे करवाई थी पूरे घर में।
और एक वीक लग जाना है चीज़ों को वापस एडजस्ट करने में और deep cleaning भी जैसे कि आपको पता है कि करनी पड़ेगी पहले, बाद में ही चीज़ें रखनी पड़ेंगी। तो यहाँ पे असरा भाभी भी आ गई थी, क्योंकि असरा भाभी ने ना मिन्हा को सुलाना था, इनकी जो छोटी बेटी है इतना तंग कर दी है ना, तो कहते मम्मी अम्मा ना जाना, तो मम्मी अम्मा ना जाना। तो भाभी कह रही थी इसे ना मैं घर घर ही छोड़ के आती हूँ, तो जल्दी में ना उसको सुला दिया था। छोटी भाभी नहीं थी आई, तो वो कह रही थी मैं ना खाना बना लूँगी तो आप लोग ना चले जाएँ। किचन की deep cleaning करते हुए ना ये मैं देख रही थी कि एग जो है ना काकरोच के एग चिपके हुए थे, इन्होंने आपदा वखरा इतने घोंसला पाया हुआ, तो वो मैंने उतारे और अच्छी तरह मैंने कहा मैं खुद किचन की deep cleaning करूँगी, क्योंकि कल मैंने सोनिया को बोला था तो इसने ना बस ऐसे ही हल्की फुल्की कर दी, लेकिन आज मैंने ना तीन चार बार से सफाई की। पहले एक खाली कपड़ा लगाया, उसके बाद सरफ वाला कपड़ा लगाया, फिर गीला कपड़ा लगाया और फिर एंड पे ड्राई कपड़ा लगाया और अच्छी तरह से एक एक कोने से सफाई की ताकि काकरोचों का नामो निशान मिट जाए और दोबारा आने का नाम भी ना लें कि प्यारी अस्मा को सानू फेंटा फूंटा पै जाना वा तो इत्थों नसो। तो अब मुझे उम्मीद है कि काकरोच जो हैं किचन क्या हमारे पूरे घर में नहीं आएंगे, जितनी अच्छी तरह से हमने cleaning कर ली है, स्प्रे भी करवा ली है, फ्यूमिगेशन ज़रूरी थी वो करवाना, एक दफ़ा हमने कहा करवा लेते हैं, अगर फिर से आ गए तो उसका हल भी हमने सोचा हुआ है। ज़ियान और अलीशा को ना हम लोग साथ ही ले आए थे, ये बड़े बच्चों को ये इतना तंग नहीं करते, जो छोटे हैं ना उनको हम खुद ही नहीं लेके आए, मामा उन्होंने चुकन के सफाइयाँ करन। तो असरा और अज़का भाभी ने उन्हें घर ही छोड़ा है। उसके बाद मैंने फिर अवन भी खुद ही साफ़ किया और मैंने कहा मैं अपनी तसल्ली के लिए ना किचन का तो खुद ही करूँगी। नीचे वाले ड्रार भी मैंने खुद ही किए थे, लेकिन ये दो नीचे वाली कबर्ड्स मैंने सोनिया से ही करवाई, क्योंकि कुछ टाइम पहले ही मैंने इससे इन दोनों कबर्ड्स की ना deep cleaning करवाई थी। अच्छा, मेरी जो सब्सक्राइबर्स हैं ना उनके पास भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती है माशाल्लाह से, तो आपने मुझे कमेंट्स में बताना है कि माइक्रोवेव अवन जो है वह यूज़ करना चाहिए या नहीं। कहते हैं कि चीज़ जो है इसमें अगर गर्म करना वो नुकसान देती है और कुछ रेज़ होती हैं वो इसके अंदर चली जाती हैं। मैं एक प्रोग्राम देखती हूँ होशियारियाँ, उसमें जो होस्ट है ना हारून रफ़ीक, I think यही नाम है, तो उसने कहा था कि इसका कोई नुकसान नहीं है, वैसे भी वो स्कॉलर है, उसने कहा कि हम लोग यूज़ कर सकते हैं, लेकिन प्लास्टिक का बर्तन जो है वो नहीं रखना चाहिए। मैं भी इस बात के हक़ में हूँ कि प्लास्टिक के बर्तन में चीज़ हमें गर्म नहीं करनी चाहिए, अदरवाइज़ अदरवाइज़ हम यूज़ कर सकते हैं माइक्रोवेव अवन। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ 'ਚ ਆ ਕੇ ਕਰਨਾ ਵਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਆ, यूज़ करना चाहिए कि नहीं। और इतने ना मैं सोनिया के सिर ते खड़ोती सी, अगर इसके पास खड़े रहना फिर काम बड़ा अच्छा और नीट करती है। तो सर्फ डलवा कर ही ये शेल्फ़ अच्छे से ही मैंने साफ़ करवाई और वॉल भी मैंने कहा अच्छी तरह ये भी साफ़ कर दो। लगे हाथ पूरा किचन ही हमने क्लीन करना है, क्योंकि उसके बाद हमने किचन का सामान जो है वो वापस रखना था, तो मैंने कहा हर चीज़ ही क्लीन होनी चाहिए। चूल्हा और अवन भी मैंने खुद ही साफ़ किया था। तो एक्चुअली मैं वेट कर रही थी कि भाई जो है गैरेज से ना गाड़ी बाहर निकाल दे ताकि हम पूरे घर का फ़र्श जो है वो धो लें। तो भाई को आने में देर थी, इसलिए मैंने कहा सोनिया हम किचन का तब तक ना वाइंड अप कर लेते हैं। भाभियाँ जो हैं वो रूम का कर रही हैं, तो किचन का मैंने कहा चले मैं खुद कर लेती हूँ।
रूम की ना हर चीज़ की ही डस्टिंग होनी थी, क्योंकि कॉकरोच जो हैं साइड टेबल इवन के ड्रेसिंग टेबल के अंदर भी कॉकरोच थे और छोटे छोटे उनके बच्चे और अंडे उन्होंने दिए हुए थे। कॉकरोच जो हैं वो भी इतने चालाक थे, ड्रेसिंग टेबल के अंदर जाके ना अंडे दिए हुए थे कि यहाँ पे हमें कौन सा किसी ने छेड़ना है, तो ਅਸੀ ਇੱਥੇ ਬੱਚੇ ਕੱਢਾਂਗੇ। तो फिर हमने भी खूब इनकी ना खबर ली। तो किचन तो हमारा साफ़ हो चुका है, deep cleaning हो चुकी है। अवन दिखा रही हूँ, चूल्हा दिखा रही हूँ, वॉल दिखा रही हूँ, ये देखे कैसे चमक रही है। और पूरा किचन जो है हमने अच्छे से deep clean कर लिया है। और कबर्ड्स वगैरह के ये डोर जो है ये मैं ओपन कर दूँगी ताकि हवा वगैरह लगती रहे पंखे की और ये अच्छे से ड्राई हो जाए, क्योंकि थोड़ी थोड़ी नमी अभी है, क्योंकि गीला कपड़ा भी हमने यूज़ किया ना। तो अब फ़र्श धोने की बारी आ गई है। अज़का भाभी भी साथ हेल्प करवा रही हैं, क्योंकि माशाल्लाह से इधर अज़का भाभी ने बहुत हिम्मत दिखाई, मुझसे तो उठाया नहीं था जा रहा। ये जो फट्टे हैं ना बेड के जो होते हैं ना, ये बहुत हैवी होते हैं, क्योंकि अगर ये ना उठाते ना तो बेड के नीचे से ना अच्छे से फ़र्श जो है वो वॉश नहीं था होना। तो इसको भी हमने झाड़ा, जो फटियाँ उतारी थी ना अच्छे से उसको भी साफ़ करवाया, उसके बाद फिर बेड को भी साफ़ करवाया। और सोनिया ने भी माशाल्लाह से बहुत काम करवाया, हमारी हेल्पर है, लेकिन ये है कि जो इसको काम किए ना तो कर देती है, अच्छी बच्ची है, तो इसका ना बोनस बनता है जितना इसने किया है। ये लकड़ी के जो तख्ते थे ना ये हमने ना हॉल में ही रख दिया, हमने कहा पहले रूम वॉश करते हैं, क्योंकि ये अगर गीले हो जाएंगे ना, ये आपको पता है कि लकड़ी फूल जाती है, तो हमने सोचा कि इसको बाहर ही निकाल दें। किचन के स्टैंड्स वगैरह रह गए थे, ये भी हमने ना गैरेज में रख के फिर ही वॉश करवाने थे, अगर भाई गाड़ी बाहर निकाल देता। तो जिससे हमने फ़र्श धोना था उसमें पहले फ़नाइल डाली, फ़नाइल मुझसे बहुत ही डल गई। तो ये सरफ हमारा नासपिटा मुक्का हुआ था, जितना था मैंने सारा ही लाद दिया। ये जो पानी है ना, सोनिया को कहा था कि ये पानी ना पूरे रूम में ना अच्छे से फैला दे, उसके बाद दस मिनट तक ना फिर फ़र्श धोना ताकि जरासीम जो होंगे अच्छे से वो ख़त्म हो जाएं। वैसे तो ऑलरेडी ख़त्म हो चुके हैं। सोनिया ने ये पूरे रूम में ना ये पानी जो है वो फैला दिया था। उसके बाद हमने सोचा कि थोड़ी सी ब्रेक ले लेते हैं, क्योंकि इतनी ज़्यादा प्यास लगी हुई थी ना। ये हमारे घर के सामने ना शॉप है, तो वहाँ से फिर हमने कोल्ड ड्रिंक मंगवा ली और साथ ये बिस्किट्स वगैरह मंगवा लिए, क्योंकि मेरा और बड़ी भाभी का गला बिल्कुल ठीक था। हमने कहा चलो हम तो कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, तो अज़का भाभी का गला थोड़ा ख़राब था तो इसलिए हम दोनों ने ही पी, और इसके अलावा सोनिया ने पी, हम तीनों ने पी। और कोल्ड ड्रिंक देखे अज़का भाभी का भी थोड़ा दिल ललचा गया, तो भाभी कह रही थी चलो थोड़ा रूम टेम्परेचर पे आ जाएगी ना तो फिर मैं पी लूँगी, ताकि ये अभी तो बहुत ज़्यादा चिल्ड है ना तो थोड़ी ठीक हो जाए, नॉर्मल हो जाएगी, फिर पी लूँगी, क्योंकि उनका ना ऑलरेडी गला ख़राब था। तो फर्श धोने के बाद बेड के तख्ते फिर वापस रखे।
अलीशा का क्लैपिंग करें।
अलीशे
अलीशा के वाह भैया वाह। अलीशा एक दफा ऐसे करना है, वाह भैया वाह। चलें करें, ऊंचा बोलना है, ऊंचा।
करे।
वाह भैया वाह, वाह भैया वाह, मेरे प्यारे भैया।
भैया तो देखो, भैया अपना घूंघट तो उठाए।
मैंने भी करना है।
वाह
आज बस डस्टिंग हुई और इसके अलावा जस्ट रूम का ही फर्श धुला था इतने टाइम में, तो शाम हो गई और हमें भूख भी लग रही थी। तो अब हमने कहा नेक्स्ट डे पे छोड़ देते हैं हॉल और बाकी जो स्टैंड वगैरह वॉश करने हैं और बाकी जो अनपैक चीज़ें करनी है तो वो हम कल ही करेंगे। तो हम लोग वापस आ रहे हैं, छोटी भाभी ने खाना बनाया हुआ था तो कह रही थी आप लोगों के आने तक ना खाना रेडी होगा। तो इधर ज़ियान ने मेरा बैग पहना हुआ था, तो अलीशा ने अपनी मम्मा का पहना था, तो कहता मैंने भी पहना। तो मैंने फिर अपना ना ज़ियान को बैग दे दिया, मैं कहा तू फूफी दा पाला, तो ये आधा निक्का जिहा मुँह ना बना, पहला ही तेरा निक्का जिहा मुँह, तो छोटा सा मासूम सा मुँह बना लेता है अगर इसको <laughs> इसकी बात ना मानी जाए। खाना वगैरह खा के चाय पी के हमने सोचा कि हम लोग वापस घर आ जाएंगे, क्योंकि इस काबिल हो गया कि हम आकर यहाँ पे सो सकें। और किचन की सेटिंग वगैरह अब साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता हम लोग करते रहेंगे। छोटी भाभी ने ये मटरों वाले चावल बनाए हुए थे, बहुत मज़े के थे। ये मीनो के ना स्टफ टॉयज़ हैं, मैं देख रही थी कितने प्यारे हैं। तो ये शीप बनी हुई है, तो कह रही थी कि ये ना सऊदीया से आई है, इसकी खाला गिफ्ट लेके आई है मीनो की ना, मिन्हा की। और ये एक डॉल है और इस डॉल ने जो कपड़े पहने हैं ना वो अलीशा के कपड़े हैं या मिन्हा के, उसको छोटे हो गए थे तो भाभी ने वही ड्रेस ना इसको डॉल को पहना दिया। भाभी जो है वो चीज़ें ना वेस्ट नहीं करती है, उसको यूटिलाइज़ कर लेती हैं।
ये हमारी अलीशा के टॉयज़, मिन्हा के टॉयज़ भी। और ये कैप जो है ये अलीशा की है, अब ये डॉल यूज़ करती है। और ये ड्रेस भी अलीशा का कह रही है ना, ये ड्रेस भी अलीशा का था, डोल मज़े की है, तू इतने बह। और ये हमारा, ये क्या है इसका, क्या रैबिट है? हम्म, एक ये टॉय है और एक ये भी डोल है।
डॉग डॉग लग रहा है।
ये डोल, डोली ये डोल है, ये हमारी प्यारी सी डोल है।
ढोल ये ढोल
अभी हैं बै
मलका।
शामी क्या कहते हैं? बै
बै बै कहता है।
आपा करें इसको, आपा आपा करें। हाय हाय।
आज मैं सब्सक्राइब का कहना भूल गई, तुसी केड़ा आपे कीता होना, जिन्होंने नहीं किया जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक कर दे, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन लाजमी प्रेस कर लिया करें ताकि जब भी मैं व्लॉग अपलोड करूँ आपको फ़ौरन नोटिफिकेशन आए, आप देख सकें, एंजॉय कर सकें। और चावल आप देखें कितने खिले खिले मज़े के बने हैं। उसके बाद फिर मैंने चाय बनाई।
तो मैंने अपने रूम की भी deep cleaning करवा ली है।
सोनिया के साथ लग के ना अपने रूम की भी मैंने फटाफट से deep cleaning करवा ली थी ताकि सोने के काबिल हो जाए।
मैंने भी ना अपने रूम की ना ये बेडशीट उतार दी थी क्योंकि स्प्रे वगैरह करवानी थी ना, तो मैंने कहा कि जरासीम जो है वो अच्छी तरह से मर जाए। और ये सारी जो है बेडशीट वगैरह और कवर्स वगैरह मैंने उतार दिए थे और ये वाली बेडशीट मैंने उतार दी थी। तो अब मेरा रूम जो है साफ़ सुथरा लग रहा है, अब लग रहा है कि काकरोचों से पाक है। वैसे ऊपर वाले पोर्शन में ना काकरोच वगैरह नहीं है, तो फिर भी मैंने ना स्प्रे करवा ली एहतियातन। मैंने कहा जरासीम वगैरह ना लगे हाथ इस रूम के भी मर जाएँ। तो वहाँ पे मैं सोती हूँ। और ये एक्स्ट्रा है, अगर कोई गेस्ट वगैरह आ जाए तो वो इधर रह सकता है। मतलब मेरी सिस्टर भी समटाइम आती है, आर्यन बशर आती है तो फिर वो वहाँ पे हो जाती है, मैं यहाँ पे सो जाती हूँ। तो ये एक्स्ट्रा हमने रखा हुआ है।
तो ये है चेयर भी, यहाँ बैठ के ना मैं काम करती हूँ। अभी लैपटॉप वापस रखना है, कबर्ड में मैंने संभाला हुआ है। ये मिरर भी मैंने ना वापस सेट कर लिया है।
अस्सलाम वालेकुम। वीडियो का एंड करने से पहले मैंने सोचा कि आप लोगों से थोड़ी सी बातें भी कर लूँ। तो जैसा कि आपको पता है कि मुझे अब मज़ा आता है व्लॉगिंग करने का, आप लोगों से गपशप करने का, और आप लोगों ने बड़े अच्छे अच्छे कमेंट्स दिए जैसे कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया कि हमारे घर में काकरोचों की फौज घुस घुस गई है। तो मेरी बहुत सारी सिस्टर्स ने ना उसका तरीका भी बताया, रेमेडीज़ मुझे भेजी कि ये ये टोटके करें थे काकरोच नस जाएंगे, लेकिन <laughs> ऐसा नहीं हुआ। वैसे हमने ना बहुत सारे तजर्बे किए लेकिन फ़र्क नहीं था पड़ा, इसलिए फिर हमें फ्यूमिगेशन करवानी पड़ी। तो मेरी एक सिस्टर ने अटैक, जो स्प्रे का नाम है शायद अटैक है, तो वो हमने ऑर्डर की हुई है, वो नाम भेजा था, तो वो आ जाएगी, वो भी हम कर लेंगे स्प्रे। इसके अलावा जेल का कह रही थी कि जेल के इंजेक्शन होते हैं वो लगा देना, उससे भी काकरोच जो है वो भाग जाते हैं, तो वो भी तरीका करके देख रहे हैं। फिलहाल तो ये है कि कॉकरोच जो है वो ख़त्म हो चुके हैं, लेकिन deep cleaning कॉकरोचों के बाद deep cleaning करना ज़रूरी थी। तो <clears throat> कपड़े भी मैंने वही पहने हुए हैं, एक्चुअली फर्श वगैरह धोने थे ना, तो कपड़े भी चेंज करने का टाइम नहीं मिला। अब मैं फ्रेश होंगी और उसके बाद सोना है। तो यही करते हैं व्लॉग का एंड। उम्मीद करती हूँ आज का व्लॉग भी आपको अच्छा लगा होगा। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग के साथ। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।